Smartphone company Infinix ने इंडिया में अपने budget smartphone Infinix Note 7 को launch कर दिया है तो दोस्तों आज के इस वीडियो में जानते हैं इस smartphone के specifications के बारे में सबसे बले बात करें इसके display की तो यहाँ पर आपको मिलता है 6.95 इंचिस का HD Plus डिस्प्ले जो किया आता है Infinity-O design के साथ में और साथ ही इस smartphone में आपको Corning Gorilla Glass की protection में देखने को मिलती है Infinix Note 7 powered है Mediatek Helio G70 chipset से जो कि एक gaming processor है और बहुती बड़िया budget processor माना जाता है साथ ही इस smartphone में आपको 2 RAM वेरिन मिल जाएंगे 4GB, 64GB और 6GB, 120GB इंटरियर मेमरी के साथ में Infinix Note 7 में आपको मिलता है Quad Rear Camera Setup जहाँ पर आपको Main Camera मिलता है 48MP का साथ ही आपको 2MP Macro Sensor मिलता है और इसके लावा 2MP मिलता है Depth के लिए और साथ ही आपको यहाँ पर 2MP Dedicated Video Camera दिया गया है Infinix Note 7 के Front Camera के बात करते हैं तो यहाँ पर आपको 16MP का Punch Hold Display के साथ Front Camera मिलता है और साथ ही आपको Infinix Note 7 में Quad Camera Flash भी दिया गया है Infinix Note 7 एक 4G स्मार्टफोन है और यह Dual 4G SIM Card को सपोर्ट करता है और साथ ही दोस्तों इसके Charging Port के बात करते हैं तो यहाँ पर आपको मिलता है Micro USB 2.0 Charging Port और यहाँ पर आपको 5000mAh की Long Lasting Battery दी गई है साथ यह स्मार्टफोन 18W की Fast Charging को भी सपोर्ट करता है Fingerprint Sensor की बात करते हैं तो इस स्मार्टफोन में आपको Side Mounted Fingerprint Sensor दिया गया है और दोस्तों यह स्मार्टफोन रन करता है XOS 6.0 पर जो की Based है लेटिस्ट Android 10.0 पर यह स्मार्टफोन 3 color variant में आ सकता है Frost Green, Ether Black और Bolivier Blue और दोस्तों Infinix Note 7 का expected price है 10,000 रूपीज और यह स्मार्टफोन आपको इंडिया में देखने को मिलेगा माई 2020 में दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना है वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेर करें और देखते रहें Technical NG सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही इस बेल आइकन को जरूर दवाईए लेटिस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए